पाश्चात्य काव्यशास्त्र में एब्सर्ड नामक सिद्धांत भी प्रचलित है। एब्सर्ड का शाब्दिक अर्थ असंगत, बेतुका, अनर्गल, निरर्थक आदि होता है। अल्बर्ट कामू ने अपनी पुस्तक मिथ ऑफ सिसिफस के प्रारंभिक वाक्य में कहा था, जगत में सिर्फ एक ही दार्शनिक समस्या है, वह है आत्महत्या। पश्चिम में अर्थात पश्चिमी देशों में बीसवीं सदी के आरंभ में नाटकों और कहानियों आदि में मनुष्य की निरर्थक और व्यर्थ दशा को दर्शाया गया। मनुष्य के जीवन को निरर्थक माना गया। विचारकों ने फ्रेंज काफ्का के कथा साहित्य और अभिव्यंजनावाद तथा अति यथार्थवाद में एब्सर्ड के तत्वों की तलाश की। ज्यों पाल सार्त्र और कामू के अस्तित्ववादी दर्शन का भी प्रभाव एब्सर्ड की अवधारणा पर पड़ा है। अल्बर्ट कामू ने मनुष्य के जीवन को निरर्थक बताया है। उनके अनुसार मूल्य, सत्य या जीवन के अर्थ का कोई अस्तित्व नहीं रह गया है, सब कुछ व्यर्थ है। पहले और दूसरे विश्व युद्धों के बाद समाज में फैली घोर निराशा, भय, अनास्था और जीवन की निस्सारता आदि एब्सर्ड के मूल में है। प्रथम विश्व युद्ध के बाद नाटक में तेजी से परिवर्तन आया और विकृत मनोवृत्तियों का चित्रण होने लगा। इसके बाद द्वितीय विश्व युद्ध जो उन्नीस सौ उनचालीस से 1945 तक चला, इसके कारण व्यक्ति अत्यधिक संत्रस्त, परेशान और दुखी हो उठा। उसके अस्तित्व का संकट उभर कर सामने आया। एब्सर्ड नाटकों के अनुसार व्यक्ति जन्म से लेकर मृत्यु तक के कालखंड को जबरदस्ती जी रहा है। उसका कोई सुनियोजित लक्ष्य नहीं है। उस पर नीरस और एक रस जिंदगी लाद दी गई है। मशीनी विकास ने उसको बिल्कुल पराधीन कर दिया है। उसने भी नैतिकता के बंधन तोड़ दिए हैं। अपने धार्मिक, पारलौकिक और अनुभव अतीत जड़ों से कटकर मनुष्य खो गया है। उसकी सभी क्रियाएँ विवेकहीन, असंगत और अनुपयोगी हैं। एब्सर्ड नाटकों के चरित्र असामान्य प्रतीत होते हैं। इनमें बीमार, आवारा, थके, उबे, हारे, उचक्के, लंपट, विक्षिप्त चरित्रों को विशेष महत्व दिया जाता है। इनके चरित्र समाज से बहिष्कृत या उससे अपना नाता तोड़े हुए होते हैं और वे पूरी तरह निराशा के शिकार होते हैं। उनके कार्य तर्कहीन और निरर्थक हो, होते हैं। ये पात्र दरिद्रता, अभाव और परेशानियों के कारण अपना संतुलन खो बैठते हैं। एब्सर्ड नाटकों का मंच भी अतार्किक लगता है। इनकी मंच सज्जा बिल्कुल साधारण तथा बेतरतीब, अस्त व्यस्त होती है। दर्शकों और पात्रों के बीच कोई विशेष दूरी नहीं रखी जाती। एब्सर्ड नाटकों को हिंदी ने सीधे इसी रूप में लिया है। कुछ लोग इसके लिए असंगत नाटक शब्द का प्रयोग करते हैं, किंतु इसका प्रचलन कम है। हिंदी में एब्सर्ड नाटकों के प्रथम प्रयोक्ता भुवनेश्वर है। इनके, इनका तांबे के कीड़े हिंदी का प्रथम एब्सर्ड नाटक है जो 1946 में प्रकाशित हुआ।
इनमें, इसमें एब्सर्ड नाटक के सभी लक्षण विद्यमान हैं। नई कविता और पूर्ववर्ती हिंदी काव्य धाराओं में भी एब्सर्ड के तत्व विद्यमान है और उनसे संबंधित वर्णन भी है। एब्सर्ड साहित्य की विशेषताएँ, जीवन की निरर्थकता और बेतुकेपन का भाव, दो महायुद्धों की त्रासदी से उपजी विचारधारा, अनास्था, भय और विरक्ति का अनुभव होना, प्रस्तुति के स्तर भी, स्तर पर भी उल्लासहीनता व अरुचि का भाव, अस्तित्ववादी दर्शन का प्रभाव, विकृत मनोवृत्तियों का चित्रण, नकारात्मक, निस्तेज और ओजहीन अभिव्यक्ति। धन्यवाद।